बिहार में प्राथमिक शिक्षक भर्ती से जुड़े हुए सभी अभ्यर्थियों का स्वागत करता है the master, आपका अपना YouTube चैनल। तो बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रिजल्ट आ चुका है। जो अभ्यर्थी सिलेक्ट हो गए हैं उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं, और जिनका दुर्भाग्यवश एक दो नंबर से रह गया है उनको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी आगे और बहुत बड़ी लड़ाई है, यानी आपके लिए बहुत बड़ी भर्ती दोबारा आ रही है, तो जंग के लिए हमेशा तैयार रहिए। आज यहाँ पर हम लोग जो बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रिजल्ट आया है उस पर कुछ चर्चा करेंगे। ये जो वीडियो थी ये दो दिन पहले बनानी चाहिए थी, लेकिन थोड़ा सा देर हो गया है। इतने सारे यूट्यूबर को देख देख कर दिमाग ख़राब था, तो हमने कहा कि चलिए वीडियो यहाँ पर बनाते हैं और आपसे थोड़ी सी चर्चा करते हैं। देखिए यहाँ पर इस वीडियो में किसी भी प्रकार की लेटेस्ट जानकारी, इंफॉर्मेशन, ब्रेकिंग न्यूज नहीं दिया जा रहा है। आपसे थोड़ी सी यहाँ पर चर्चा करनी है जो आपका बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रिजल्ट आया है। और उससे पहले आज भैया दशहरे का त्यौहार है। उत्तर प्रदेश में, बिहार में ये त्यौहार बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो दशहरा की आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और मस्त रहिए, खुश रहिए, जहां भी हैं बेहतरीन तरीके से दशहरे का त्यौहार मनाइए। अब आते हैं अपने बिहार के प्राथमिक शिक्षक भर्ती में। आपने जैसे ही आपका रिजल्ट आया है, YouTube पर हम लोग लाइव आके आपके रिजल्ट को शेयर किया था, लेकिन तब से अब तक सारी चीज़ें इसमें गोलमोल ही दिख रही हैं। यानी कि एक गाना है जिसको हम लोग कहते हैं सब गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है, तो वहाँ पर यही कहानी यहाँ पर देखने को मिल रही है। एक एक बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे। कोई बहुत ज़्यादा लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हम नहीं दे रहे हैं। आपसे इतने दिन से हम जुड़े हुए हैं, बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में इतना तैयारी कराया गया है, तो चलिए आपसे अपने मन की बात कुछ कहते हैं और चर्चा करते हैं Cut Off पर। तो भैया Cut Off किसी भी परीक्षा में, जैसे उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में कोई भी परीक्षा होती है उसका जब रिजल्ट आता है तो सबसे पहले Cut Off दिया जाता है। Cut Off से क्या होता है कि एक बच्चा जो है वो जान जाता है कि मेरे इतने नंबर थे और मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। जैसे कि मान लीजिए Cut Off अगर पैंसठ गई और बच्चे का नंबर है सिक्सटी थ्री, तो जान जाता है कि मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ क्योंकि Cut Off सिक्सटी फाइव गई थी। यहाँ पर किसी भी प्रकार की Cut Off नहीं दिया गया है। पूरे YouTube पर सिर्फ अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि जनरल की Cut Off कितनी है आपका सिक्सटी एट, और आपका जो फीमेल कैटेगरी है अनारक्षित, उनकी जो Cut Off है वो फिफ्टी एट है। ये सिर्फ अंदाज़ा है, कोई एग्जैक्ट Cut Off नहीं है, ना आयोग के द्वारा कुछ बताया गया है। तो Cut Off में भी सब झोल झाल ही यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जब आपका रिजल्ट चेक किया जा रहा था तो उसमें बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जिनके पास B.Ed की डिग्री थी, जिन्होंने बीटीसी की डिग्री जिनके पास नहीं थी, और इस रिजल्ट में B.Ed को बाहर कर दिया गया है। तो फिर रिजल्ट में B.Ed अभ्यर्थी क्या कर रहे हैं, यानी B.Ed ऐसे अभ्यर्थी <clears throat> सॉरी जिनके पास सिर्फ B.Ed की ही डिग्री है उनका रिजल्ट क्यों घोषित किया गया। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट मिलेंगे आपको रिजल्ट में जिनके पास सिर्फ B.Ed की डिग्री है और उनका रिजल्ट आ गया है। जो आपको डिग्री बदलने के लिए कहा गया था, सर्टिफिकेट बदलने के लिए कहा गया था कि जिनके पास आपका B.Ed है और डीएलएड दोनों डिग्री है तो वो आपका डीएलएड की डिग्री लगा दें। लेकिन ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिनके पास सिर्फ B.Ed है फिर भी उनका रिजल्ट आ गया है। दूसरी कैटेगरी है आपका CTET वाला। बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी जो CTET का पेपर पहली बार दे रहे थे और CTET फेल हो गए हैं, फिर भी इनका रिजल्ट दे दिया गया है। जो आपका नियोजित शिक्षक है, नियोजित शिक्षकों का भी रिजल्ट दिया गया है। भैया जो आपके नियोजित शिक्षक हैं इनको अलग से टीचर बनाया जाएगा ऐसा सरकार ने कहा है, तो इन्हें लिस्ट में शामिल करने की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। और सबसे मेन मुद्दा जो आपका कोर्ट में है, जिस पर आप कोर्ट में चर्चा कर सकते हैं, वो आपका मेल फीमेल ओवरलैपिंग का मुद्दा है। देखिए, फीमेल का पेपर अलग था, मेल का पेपर अलग था, फिर भी क्या फीमेल को मेल पर भेजा गया है, यानी फीमेल जो अभ्यर्थी हैं जिनके ज़्यादा नंबर हैं उनको मेल कैटेगरी में यानी अनारक्षित में भेजा गया है। अगर ऐसा किया गया है तो ओवरलैपिंग हुई है, और ओवरलैपिंग हुई है तो एक जैसा पेपर क्यों नहीं था। ये सारे ऐसे मुद्दे हैं जिसका कोई भी जवाब आपको नहीं दिया गया है। अब बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो कहते हैं कि मेरा कितना है, 65 नंबर है, फिर भी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, मेरे 70 नंबर हैं फिर भी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। तो आयोग ने कहा कि भैया आप जो है, जो भाषा का पेपर हुआ था 100 नंबरों का, जिसमें 33 नंबर लाना था, उसमें आप फेल हैं, इसलिए आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो कहने का मतलब प्रश्न हमारे पास बहुत सारे हैं। ये प्रश्न क्यों है? क्योंकि मेन Cut Off नहीं दिया गया है। मेन Cut Off ना देने के कारण प्रश्न हमारे मन में बहुत सारे हैं जिनका आयोग कोई भी जवाब नहीं दिए रहा है। और हाँ, एक बात और बता दें, हम उत्तर प्रदेश के जो है अयोध्या जनपद, भगवान श्री राम की जो नगरी है अयोध्या, वहाँ पर हैं और हमारे आसपास कम से कम पाँच छः ऐसे लोग मिले, पाँच छः ऐसे अभ्यर्थी मिले हैं हमारी जानकारी में, पर्सनल जानकारी में, जिनका चयन हो गया है बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में। तो उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं। वो जाके अपना डीबी भी उनका हो गया है और वो जाके ट्रेनिंग भी कर रहे हैं। तो आप सभी लोग ट्रेनिंग पे लग गए हैं, आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। लेकिन ये ऐसे प्रश्न हैं जिसका यहाँ पर अभी कोई आंसर आयोग के द्वारा नहीं दिया गया है। और एक सबसे बड़ा प्रश्न है कि क्या हमारा जो मेरिट है वो नीचे आएगी, यानी कि जो सेकंड लिस्ट जिसे कहते हैं, सेकंड लिस्ट भी जारी होगी। तो आयोग ने कहा है जी हाँ, आपकी सेकंड लिस्ट जरूर जारी होगी, क्योंकि कुछ ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो 11 से 12 में भी चयन हो गया होगा और 9 से 10 में भी जिनका चयन हो गया होगा और फिर प्राइमरी यानी 1 से 5 में भी आए होंगे। तो जब इनमें इस वाले ऊपर वाले सेक्शन से ये जाएंगे तो नीचे वाले सेक्शन से इन्हें हटा दिया जाएगा। तो कहने का सीधा सीधा मतलब है कि अभी जो आपका लगभग बहत्तर हज़ार अभ्यर्थियों का रिजल्ट आया है, इसमें बहुत सारे लोग बाहर हो जाएंगे। ये B.Ed, जिनके पास B.Ed डिग्री है, ये क्या होंगे, डीबी से बाहर होंगे। जो CTET फेल है ये डीबी से बाहर होंगे। जो नियोजित शिक्षक हैं, अगर इनको अलग से टीचर बनाती है सरकार, तो ये लोग बाहर होंगे। तो ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो बाहर होंगे, यानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आपकी जो मेरिट है वो नीचे ही जाएगी, दूसरी लिस्ट आएगी और ये नवंबर में आने की उम्मीद है। अभी अक्टूबर तो लगभग बीतने ही वाला है, इसमें कुछ नहीं होगा, तो नवंबर के महीने में ये सारी प्रक्रियाएँ होनी होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग इसी प्रकार से आपसे मिलते रहेंगे, चर्चा करते रहेंगे। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो गोलमाल वाला प्रश्न है उसका कोई स्पष्ट आंसर गवर्नमेंट के द्वारा नहीं दिया जा रहा है। तो कोई बात नहीं, चलिए हमारे पास जो प्रश्न है उस प्रश्न को लेकर हम आपके सामने उपस्थित होंगे और आयोग से लगातार प्रश्न पूछते रहेंगे। आपकी इनमें क्या राय है, आपका चयन हुआ है अथवा नहीं हुआ है और आप किस समस्या से पीड़ित हैं, इन सभी चीज़ों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।